Welcome to recipe of the week. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ गुजरात की एक फ़ेमस स्वीट मालपूड़ा, जो हम दूध पाक के साथ और रबड़ी के साथ खा सकते हैं और अकेले भी खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और ये गेहूँ के आटे से बनते हैं और बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं मालपूड़ा बनाना। तो सबसे पहले हमें आटा तैयार करना है और सभी चीज़ें हमें मेज़रमेंट से ही लेनी है। तो ये मैंने दो कप गेहूँ का आटा लिया है, एक ही कटोरी से नाप के हमें लेना है। तो ये दो कप गेहूँ का आटा है और एक कप मैंने चीनी ली है। एक कप में से थोड़ी सी मैंने कम ली है। आपको अगर मीठा ज़्यादा पसंद हो तो ज़्यादा ले सकते हो। तो अभी एक बाउल में मैं ये गेहूँ का आटा ले लेती हूँ और साथ में चीनी भी ले लेती हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हमें इसका बैटर तैयार करना है। तो अभी मैं एक कप जितना पानी लेती हूँ, ज़रूरत पड़ेगी तो मैं ज़्यादा लूँगी। तो एक भी गुठली ना रहे, इस तरह से हमें बैटर तैयार करना है और इस बैटर को हमें फर्मेंटेशन लाने देना है। तो इसे हम ढक के रखेंगे। तो मैं थोड़ा थोड़ा पानी कर डाल के इस तरह से बैटर तैयार करती हूँ। तो इस तरह से मैं मिक्स करते हुए बैटर तैयार कर लूँगी। अभी और पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो मैं और पानी लेती हूँ। तो दो से तीन table spoon जितना मैंने और पानी डाला है। अच्छे से मिक्स करते हुए हम बैटर तैयार कर लेंगे। थोड़ी देर लगेगी लेकिन एक भी गुठली ना रहे, इसका हमें खास ध्यान रखना है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसी तरह से हमें बैटर तैयार करना है। अभी श्राद्ध चल रहा है तो श्राद्ध में हम दूध पाक तो बनाते ही हैं तो इसके साथ ये मालपूड़ा बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अभी हमें इसमें फर्मेंटेशन लाना है तो मैं इसे ढक के 16 से 17 घंटे के लिए ढक के छोड़ देती हूँ, जिससे हमारे मालपूड़ा में जो फर्मेंटेशन आएगा, इससे एकदम जालीदार मालपूड़ा बनेंगे। और कंसिस्टेंसी हमें इसी तरह से रखनी है। अभी हमें बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है तो मैं 16 घंटे के लिए इसे ढक के छोड़ देती हूँ। 16 घंटे के बाद हमें इसमें थोड़े ingredients डालने हैं। तो ये मैंने 15 जितने मैंने black pepper यानी कि काला मरी लिया है और एक टीस्पून मैंने saunf ली है, जिससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। थोड़ी मैंने खसखस ऊपर से लगाने के लिए है। तो सोलह घंटे के बाद मैं आपको दिखा देती हूँ कि हमारा बैटर कैसा है। तो अभी मैं एक बार मिक्स कर लेती हूँ और इसमें मैंने saunf और black pepper डाल दिए हैं। अच्छे से मैं मिक्स कर लेती हूँ और बिल्कुल भी मैंने पानी नहीं डाला और ये कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो मैं पानी डालूँगी, लेकिन बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
एकदम बढ़िया कंसिस्टेंसी है, एकदम परफेक्ट। तो अभी हमें इसमें एक table spoon दही डालना है। दही हमें खट्टा नहीं लेना है, मीडियम ही लेना है। और एक table spoon मैंने घी लिया है, देसी घी, जिसको मैंने गरम करके लिया है। दोनों डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक भी गुठली ना रहे, इसका हमें खास ध्यान रखना है। तो ये मालपूड़ा बनाने के लिए हमारा बैटर रेडी हो चुका है और मालपूड़ा हम घी में फ्राई करेंगे, जिससे बहुत ही टेस्ट बढ़िया आएगा। मालपूड़ा हमेशा घी में ही फ्राई करना है। तो दही का कोई भी क्लम्स रह गया हो तो हमें इस तरह से तोड़ते हुए बैटर को अच्छे से रेडी कर देना है। तो ये मैंने बैटर रेडी कर दिया है और एक तरफ से मैंने घी भी गर्म करने के लिए रख दिया है। हमें इस तरह से एक प्लेट के ऊपर एक छन्नी रखनी है, क्योंकि मालपूड़ा जब हम तल के निकालेंगे तो हमें इस छन्नी में रखना है, जिससे एक्स्ट्रा घी निकल जाए। मैंने कढ़ाई में घी गर्म करने के लिए रख दिया है। तो मैं इसमें इस तरह से चम्मच की सहायता से इस तरह से मालपूड़ा बनाऊंगी और घी हमें एकदम गर्म करना है और बाद में गैस की फ्लेम मैंने स्लो कर दी है। तो घी अच्छे से गर्म हो जाए, बाद में हमें गैस की फ्लेम स्लो करके इसे तलना है। तो आप देख सकते हो एकदम जालीदार हमारे मालपूड़ा बनेंगे। तो एक तरफ से अच्छे से पक जाने के बाद, फ्राई हो जाने के बाद हम इसे पलटा देंगे इस तरह से। गैस की फ्लेम मैंने स्लो ही रखी है। तो आप देख सकते हो एकदम जालीदार हमारा मालपूड़ा बना है। कंसिस्टेंसी एकदम प्रॉपर है। तो मैंने दो cup घेहूँ का आटा लिया था, एक cup चीनी ली थी और इसमें सवा cup जितना पानी डाला था। तो दोनों तरफ से अच्छे से ये तल चुका है और आप देख सकते हो एकदम जालीदार मालपूड़ा बना है। तो मैं इसे इस तरह से निकाल देती हूँ और जो मैंने छन्नी ले है इसके ऊपर मैं रख दूँगी। अभी मैं गैस की फ्लेम फास्ट कर दूंगी। घी अच्छे से गर्म होना चाहिए और बाद में हमें गैस की फ्लेम स्लो कर देनी है। तो दूसरा मालपूड़ा में मैं इसी तरह से रख देती हूँ, आपको दिखा देती हूँ एक और। और हमें इस तरह से कड़छी ही लेनी है जिससे एकदम अच्छे से हम इसमें डाल सके। तो इस तरह से हमें डालना है। और अभी मैंने गैस की फ्लेम स्लो कर दी है और जो मैंने मालपूड़ा बनाया था इसके ऊपर हम इस तरह से गरम-गरम ही खसखस लगा देंगे। गरम मालपूड़ा हो तभी हमें खसखस लगा देनी है। तो दूसरा मालपूड़ा भी इसी तरह से फ्राई हो रहा है, पलटा दिया है। तलते समय हमें घी की फ्लेम पहले फास्ट रखनी है और बाद में हमें स्लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई करना है, जिससे एकदम अच्छी तरह से ये अंदर तक पक जाए। और एकदम जालीदार हमारे मालपूड़ा बने हैं, आप देख सकते हो। और इस एक और मैं आपको दिखा दूंगी।
एक बात खास ध्यान रखनी है कि हमें इसमें फर्मेंटेशन प्रॉपर लाना है और बैटर की कंसिस्टेंसी प्रॉपर होनी चाहिए, तभी हमारा मालपूड़ा एकदम बढ़िया बनेगा, एकदम सॉफ्ट बनेगा और एकदम जालीदार बनेगा। तो ये दूसरा मालपूड़ा भी मैंने रेडी कर दिया है। गरम गरम मालपूड़ा के ऊपर ही मैं खसखस लगा दूँगी। एक और मालपूड़ा मैं आपको दिखा देती हूँ, जिससे आपको अच्छी तरह से समझ में आए। तो घी फिर से मैंने अच्छे से गरम कर दिया है, गैस की फ्लेम अभी फास्ट है तो एकदम आसानी से ये बन जाते हैं, आप देख सकते हो। तो एक तरफ से अच्छे से पकने के बाद हम गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे। इस तरह से मैंने अभी स्लो कर दी है। फिर से मैं पलटा देती हूँ। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन पे क्लिक करना भी ना भूलिएगा। तो ये एक और मालपूड़ा भी बन के रेडी हो चुका है। तो मैं इसे छन्नी में निकाल देती हूँ और इसके ऊपर मैं खसखस लगा दूँगी। तो ये अच्छे से हमें घी निकाल देना है। तो अभी मैंने ये छन्नी में ले लिया है और इसके ऊपर हम इस तरह से खसखस लगा देंगे। तो आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तैयार है हमारे Gujrati sweetdish malpuda.